Friends, this is MD Wasim, welcome to my channel Wasim Academy. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे important psychologist and their work and theories, यानी Child Development and Pedagogy के चैप्टर्स में जो कि इम्पोर्टेंट जो साइकोलॉजिस्ट है और उनके जो इम्पोर्टेंट वर्क है, थ्योरीज है, उस थ्योरीज को, उनके वर्क, वर्क्स को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल, और इम्पोर्टेंट अपडेट्स के लिए, इम्पोर्टेंट नोट्स के लिए फॉर एवरी सब्जेक्ट आप लोग ग्रुप को, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, और किसी भी किस्म का दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या आप लोग फोन कर सकते हैं। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज के ये इंपॉर्टेंट सेशंस। तो इससे पहले वीडियोस में हम लोग देख लिए थे कुछ इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिस्ट। अगर आप लोग नहीं देखें तो प्लीज़ आप लोग वीडियोस में या प्लेलिस्ट में जाकर के प्रीवियस वीडियोस को आप लोग फॉलो कर सकते हैं। तो शुरू किया जाए, सबसे पहला जो साइकोलॉजिस्ट है आज के सेशंस का, पावलोव। ओके, इनका जो पूरा नाम है आइवन पावलोव। आइवन पावलोव। तो आइवन पावलोव एक रशियन साइकोलॉजिस्ट थे। Okay, Ivan Pavlov was a Russian psychologist. He introduced with, okay, तो Ivan Pavlov introduced the classical theory, very important, यानी क्वेश्चंस डायरेक्ट बन सकता है कि who introduced the classical theory of learning. Okay, तो it is, its answer is Ivan Pavlov. Relate, relates with the country is Russia. Okay, USSR. Okay, तो he, um, introduced the theory of classical theory या क्लासिकल लर्निंग इन 1914. Okay, और इन्हीं थ्योरीज के बेस पे इन्हें एक नोबेल, ओके, नोबेल इनाम भी, नोबेल अवार्ड भी मिला था। Okay, Nobel awards. Okay, number 2 is systematic behavior. He also introduced the, the child systematic behavior. Number 3 is learning by conditioning. Okay, he also introduced the learning by conditioning. ये क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछ ले-, लेता है कि who introduced the conditioning theory. Okay, तो conditioning theory was introduced the Ivan Pavlov. Okay, Russian psychologist Ivan Pavlov. Another is he was also called the father of conditioning. Okay, Ivan Pavlov was also called the father of conditioning. Number 5 is SR connections for learning in 1927 experiment on dog. और इनका एक थ्योरी है जो कि SR connection, SR connections का आप लोग फुल नेम समझ, समझ लीजिए, जान लीजिए। ये stimulus and response, stimulus, stimulus, okay, और होता है response, R E S P O N S E, यानी हम लोग को माइंड में जो स्टिमुलेट करता है फिर उसको, फिर उसको हैंडल करने के लिए जो रिस्पॉन्स आता है उसको रिस्पॉन्स कहते हैं। ओके, तो stimulus and response connections for learning, यानी एक बच्चे के लर्निंग में स्टिमुलस भी और रिस्पॉन्स भी बहुत बड़ा एक कनेक्शंस करता है, रिलेशंस करता है। ओके, तो these are the important theories and important words which is which is introduced the Ivan Pavlov. Okay, very important. Classical theory 1904, systematic behavior, okay, learning by conditionings, father of connection conditioning, SR connections for learning. और इनका एक फेमस एक्सपेरिमेंट था जिन्हें कहा था experiment in dog, experiment on dog, और इनके एक्सपेरिमेंट को कहा जाता है, अ, रिफ्लेक्स एक्शन के बेस पे किए थे कंडीशनिंग एक्सपेरिमेंट। ओके, एक डॉग को लेकर के, एक डॉग और बेल का जो कनेक्शंस था, डॉग कैसे बेल का आवाज सुनकर के उसके मुंह में राल आ जाती थी, एक कंप्लीट एक एक्सपेरिमेंट है। ये एक्सपेरिमेंट आइवन पावलोव ने पेश किए थे। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं Kohlberg. Okay, next important psychologist is Kohlberg. Okay, Kohlberg was an American psychologist. Okay, ये एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे जो कि 1927 में बर्थ होता है और 1987 इनका death. Okay, Kohlberg was introduced the Gestalt theory. Okay, Gestalt theory, the theory of model development. Okay, Kohlberg also, also, uh, introduced the model नहीं moral development. Okay, यहाँ पे होगा मॉडल, मॉरल एंड इखलाकियात पे moral development. Good boy good girl orientations, in इन ये एक थ्योरी, इनका थ्योरी का एक सेक्शन है जिस, जिसका नाम है good boy and good girl, यानी बच्चों में, अ, पूरे जिंदगी में एक ऐसा टाइमिंग आता है जिसमें बच्चे अपने आप को गुड बॉय कहना या किसी से कहलवाना मतलब कि अच्छा लगता है उनको। तो good boy good, good girl orientations ये कोहलबर्ग ने इंट्रोड्यूस किया था। मोरल डेवलपमेंट ये 4 स्टेजेस ये कोहलबर्ग ने पेश किया था। प्री कन्वेंशनल्स, फिर बीच में कन्वेंशनल, फिर है पोस्ट कन्वेंशनल। ओके, इनके, इनके मोरल डेवलपमेंट के 3 सेक्शंस है, प्री कन्वेंशनल, फिर बीच में कन्वेंशनल, फिर है पोस्ट कन्वेंशनल। ओके, इनके डेवलपमेंट के फॉर्मेट है। ओके, यानी बच्चों में, बच्चे से लेकर के अडल्ट तक एक बच्चे की कैसे मोरल डेवलपमेंट होती है। ओके, इसका पूरा ओवरव्यू, पूरा नोट्स मिल जाएगा आप लोगों को, पूरा एक कंप्लीट सेक्शंस के हिसाब से। Okay, next one is intellectual development. Okay, Kohl, sorry, Kohlberg also introduce the intellectual developments. Okay, बच्चों में कैसे इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होता है, और ये कन्वेंशनल हो गया। और इंट्रा इंटरपर्सनल रिलेशंस, यानी बच्चों में और अदर जो फैमिलीज मेंबर है, जो फ्रेंड सर्कल्स है, जो पाल्स है, जो पीर्स है, उन लोग से कैसे रिलेशंस रहता है, ये सब थ्योरी, ये सब इंपॉर्टेंट टर्म्स ये पेश की है कोहलबर्ग। ओके, इनका एक, एक वेरी इंपॉर्टेंट वर्क याद रखिएगा, Kohlberg introduce the moral development, और इनके मोरल डेवलपमेंट को 4 सेक्शन से, 3 सेक्शन से, हर हर सेक्शन में 4 4 स्टेजेस है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं Thorndike, very important. Thorndike was also a यूएस और American psychologist. Okay, E L Thorndike was also a American psychologist. He introduced the law of effect, very important law of effect. Animal intelligence, यानी इनका कहना है कि सिर्फ बच्चों में, सिर्फ बच्चों में या ह्यूमंस में ही इंटेलिजेंस नहीं होता, बल्कि एनिमल्स में भी इंटेलिजेंस ही होता है, जैसे कैट, डॉग, ओके, जो इसके अलावा अदर भी एनिमल है, बट ये इन्होंने कैट के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया, trial and error. Okay, another is type of intelligence. Thorndike ने एक ह्यूमन, एक, एक इंडिविजुअल के इंटेलिजेंस के कितने प्रकार होते हैं, कितने टाइप्स होते हैं, उन्होंने पेश किया। इनका एक फेमस थ्योरी है ट्रायल एंड एरर, जो भी हम बोले ट्रायल एंड एरर, ओके, आजमाइश और खता, यानी मतलब कि, अ, आपकी आजमाइश होगी, टेस्ट होगा, और आप उस टेस्ट में बार बार फेल होकर के, जिससे आप एक लर्निंग होगा कि मैं बार बार फेल हो जाऊँ, फिर इसको मैं कोशिश करूँगा। ओके, ट्रायल कोशिश करके करते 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 और ट्रायल करते करते एरर करते करते आप लोग, आप एक ऐसा मकाम पे आ सकते हैं जो कि आप गेन कर सकते हैं। ओके, पजल बॉय, नोट यहाँ पे पजल बॉय नहीं होगा, पजल बॉक्स। ओके, तो पजल बॉक्स का जो कंसेप्ट है ये थॉर्नडाइक ने पेश किया था, पजल बॉक्स। ओके, एक्सपेरिमेंट किए थे कैट के ऊपर, और उस कैट और कैट में वो एक्सपेरिमेंट में कैट और बॉक्स को एक यूज किए थे, और जो बॉक्स का जो नाम दिया गया था पजल बॉक्स। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, who introduce the puzzle box, not theory, puzzle box use in, in his experiment, तो Thorndike. Next is multi factor theory. Okay, यानी चाइल्ड्स और इंडिविजुअल्स ऑलवेज लर्न द मल्टी फैक्टर, सिर्फ एक ही उनको फैक्टर नहीं है लर्निंग का, उनके मल्टी फैक्टर्स की वजह से बच्चे सीख लेते हैं। लॉ ऑफ लर्निंग का कंसेप्ट थॉर्नडाइक ने पेश किया। Theory of learning and readiness, okay, बच्चों में थ्योरी ऑफ रेडीनेस का कंसेप्ट कैसे होता है, कितने प्रकार के होते हैं, ये सब कंसेप्ट थॉर्नडाइक ने पेश किया। Enforcement of learning, reinforcement of learning, learning को कैसे रीइंफोर्स किया जाए, ओके, जिससे और लर्निंग स्टेबिलिटी हो, बच्चे और सीखने के लिए आकर्षित हो और भी इनकरेज हो। SR connections for learning, okay, जिस तरह आइवन पावलोव ने पेश किया था, ये भी एक, ये भी SR connection, stimulus and response connections for learning में इनका भी योगदान है। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है, आप लोग याद रखिएगा थॉर्नडाइक का। तो इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट जो पूछा था trial and error, puzzle box, okay, तो ये इंपॉर्टेंट इनका टर्म्स। ओके, नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग देख लेंगे। अच्छा, इसके, इनके बारे में एक और है, Thorndike represents the original SR framework behaviour psychology.
ये एक इम्पोर्टेंट मतलब कि ओरिजिनल एसआर फ्रेमवर्क बनाए थे, ओके, psychology के फील्ड में। नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग देख लेंगे बेंजामिन ब्लूम के बारे में, गेस्टाल्ट थ्योरीज के बारे में, Abraham Maslow, John Locke Skinner, okay, and Louis L Thurstone, Howard Gardner, Rousseau, Goldfried, okay. तो वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं हो जाए इसीलिए हम लोग आज इस वीडियो कहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियोस में हम जो और भी साइकोलॉजिस्ट हैं उनके जो थ्योरीज है उसको हम लोग देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please like, share and subscribe this channel. तो प्लीज़ आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने अब तक के इस चैनल को, ग्रुप को ज्वाइन नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग काइंडली ज्वाइन कीजिए और अपने प्रिपरेशंस को बूस्ट कीजिए। और किसी भी किस्म का प्रकार का अगर हेल्प हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या व्हाट्सएप ग्रुप में आप लोग या डायरेक्ट कनेक्शन, डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। Thank you friends, thanks.